साइन एंड सिम्टम्स होते क्या हैं, ठीक है। नोजिया, वॉमिटिंग, एक्सट्रीम इरिटेबिलिटी, साथ में और क्या, हेडेक, प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग, ठीक है, इंक्रीज पल्स प्रेशर और ब्रेडिकार्डिया। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है jpnursingguider. मेरा नाम है प्रेरित शर्मा और आज हम वीडियो लाए हैं norcet 2020 पार्ट 1 की। दोस्तों, हमारे सारे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन इसमें इंक्लूड हैं, साथ में इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी इसमें इंक्लूडेड हैं। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया था कि हम aiims के सारे एग्जाम्स प्रीवियस ईयर के लाएंगे हमारे इस चैनल पर, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम साथ में रेशनल्स भी देंगे सारे ऑप्शन के साथ, ठीक है दोस्तों। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन आता है, a nurse was giving instruction to a postpartum mother of a newborn with hyperbilirubinemia. Which of the following is an appropriate instruction? कि क्या है कि बच्चे को बिलीरुबिन बढ़ा हुआ है ब्लड में, ठीक है, और मदर पोस्टपार्टम है, है ना, तो एक नर्स उसको क्या इंस्ट्रक्शन देगी। सबसे पहला option, withhold breast feeding if phototherapy is continued. Option B, substitute breast feeding with formula feeding. Option C, continuous breast feeding every second hourly. And option D, routine supplementary feeds are recommended. देखो बच्चों, इसका सही आंसर ऑप्शन सी है कि कंटिन्यूअस ब्रेस्ट फीडिंग होनी चाहिए एवरी सेकेंड आवरली। विदहोल्ड के लिए अगर कोई बोले ब्रेस्ट फीडिंग या फिर सब्सटीट्यूट बोले या फिर सप्लीमेंट बोले, तो ये तीनों ही क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन सी है। चलिए next question, while performing an endotracheal tube मतलब ET suction, the nurse observed that the client is having sudden severe tachycardia. क्या कि ईटी सक्शन कर रही है और उसे टैकीकार्डिया हो गया पेशेंट को, तो which of the following should be the immediate response of the nurse? की इमीडिएट रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए नर्स का। सबसे पहला कंटिन्यू द सक्शन, दूसरा stop suction and perform reoxygenation, या option C hyper oxygenate before suctioning, या option D call the physician. देखो इमीडिएट रिस्पॉन्स पूछा है नर्स का, ठीक है, अगर सक्शन कंटिन्यू रखेंगे ऑप्शन ए की तरह तो टैकीकार्डिया और बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ठीक है।
और अगर हाइपर ऑक्सीजनेट करेंगे पहले सक्शन के से पहले, इसमें पूछा गया है कि उस टाइम पे क्या करना है जब टैकीकार्डिया हो गया है। ये जो ऑप्शन सी है इससे ये तो मतलब है कि हमें सक्शनिंग से पहले क्या करना है, है ना। और option D call the physician, ये तो बाद की बात होगी ना, पहले जो नर्स का इमीडिएट रिस्पॉन्स क्या रहेगा वह हो हमें देखना है। तो इसका ऑप्शन क्या है, ऑप्शन बी कि सक्शनिंग को स्टॉप करना है और ऑक्सीजन प्रोवाइड करनी है पेशेंट को। ठीक है बच्चों, हम सारे मेथड से आपको क्वेश्चन सॉल्व कराने की कोशिश करते हैं कि एलिमिनेशन मेथड भी यूज़ कर सकते हैं कि क्या क्या ऑप्शन सही है, क्या क्या ऑप्शन गलत है, और आप उससे क्वेश्चन सही तरीके से कर सकें। ठीक है, चलिए next question. A pregnant woman visiting antenatal clinic complains that she gets frequent leg cramps and pain during night. क्या है, लेग क्रैम्प्स और पेन है नाइट के टाइम पे। Which of the following is an appropriate intervention to be suggested for the client? क्या इंटरवेंशन देनी चाहिए क्लाइंट को? सबसे पहला dorsiflexion with knee extension exercise, या कंप्लीट बेड रेस्ट यूज, या फिर यूज ऑफ कंप्रेशन स्टॉकिंग, या फिर ऑल ऑफ द अबव। देखो कंप्लीट बेड रेस्ट या फिर कंप्रेशन स्टॉकिंग्स के लिए हम नहीं बोलेंगे, एक्सरसाइज बोलेंगे dorsiflexion with knee extension exercise. उससे क्या होगा कि ब्लड सर्कुलेशन जो है वो बढ़ेगी और उससे लेग क्रैम्प्स और पेन जो है वो कम होने के चांस हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए next question. A 32 year old male patient is admitted to an acute care psychiatric ward. ठीक है, क्या है, साइकेट्रिक वार्ड में एडमिट किया गया है एक 32 ईयर ओल्ड मेल को। The patient started showing aggressive tantrum. देखो एग्रेसिव टेंट्रम उसने स्टार्ट कर दिया है दिखाना। Which of the following action by the nurse is a priority? तो इसमें क्या प्रायोरिटी पूछी गई है। सबसे पहला क्या है option, wait until the patient calms down on his own, कि खुद से वो काल्म हो जाए। नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे खुद से पेशेंट को काल्म होने का, क्योंकि इसमें चांस क्या होगा कि पेशेंट अपने आप को खुद को हार्म कर सकता है। ठीक है, दूसरा कि एडमिनिस्टर सिडेटिव्स एसओएस, है ना, इमीडिएटली उसे एस वो दे दे, सिडेटिव्स दे दें, बट ये तो डॉक्टर का काम है, देगा मतलब वो ऑर्डर करेगा। ठीक है, तो नर्स की क्या प्रायोरिटी रहेगी? Option C, warn the patient not to do such aggressive act. देखो हम ये भी नहीं बोलेंगे, क्यों? क्योंकि अगर हम पेशेंट को ऐसा कुछ बोलते हैं तो हो सकता है, चांस होता है कि वो और ज़्यादा एग्रेसिव हो। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन डी, कि हेल्प के लिए कॉल करेंगे जिससे कि सिचुएशन को अंडर कंट्रोल कर सकें। ठीक है, चलिए next question. Which of the following drug causes red colour urine?
किस ड्रग की वजह से रेड कलर यूरिन हो सकता है? तो स्ट्रेप्टोमाइसिन है, रिफापिंसिन है, इथेम्ब्यूटोल है या फिर आइसोनियाजाइड है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन बी रिफापिंसिन। क्यों? आपको पता है ये सारे के सारी तो किसके लिए? टीबी में एंटी ट्यूबरक्लोसिस ड्रग्स होती हैं, बट रिफापिंसिन को जब हम कंज्यूम करते हैं तो उसकी वजह से रेड कलर यूरिन आता है। चलिए next question, a 65 year old patient admitted in a long term care facility, ठीक है, लॉन्ग टर्म बोला गया है, and has developed pressure ulcer, है ना, प्रेशर अल्सर उसको डेवलप हो गए। असेसमेंट किया नर्स ने, तो नर्स ने क्या देखा कि बोन विजिबल हो रही है और पेल्पेट हो रही है वाउंड साइड पे जहाँ उसका प्रेशर अल्सर हुआ है। तो पूछा गया कि कौन सा स्टेज होगा। देखो जब भी मसल और बोन जब शो, शो हो जाती है ना, मसल और बोन जो होती हैं तो वो कौन सा होता है आपका स्टेज 4, ठीक है। स्टेज 1 की बात की जाए तो स्टेज 1 में सिर्फ और सिर्फ येलोइश या और वाइटिश कलर शो होगा आपका स्किन पे, ठीक है। स्टेज 2 में क्या होगा? स्टेज 2 में जो डर्मिस लेयर होगी है ना, वो भी इफेक्ट हो जाएगी, और स्टेज 3 में सबक्यूटेनियस टिश्यूज भी अफेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए next question, the bullet train project in India is launched with the support of which of the following country. देखो आपने न्यूज़पेपर में पढ़ा भी होगा, नहीं पढ़ा हो तो बुलेट ट्रेन आने वाली है, ठीक है, इंडिया में 3 से 4 साल में ये 100% आ जाएगी, ठीक है। और क्या साथ में कौन से कौन से दिल्ली, मुंबई, बड़े से बड़े शहर में इसका लॉन्च होगा, ठीक है। बट किसकी हेल्प से इंडिया में जो प्रोजेक्ट चल रहा है वो चल रहा है ऑप्शन, ऑप्शन सी, जापान की हेल्प से ये प्रोजेक्ट चल रहा है। अच्छा एक और बात दोस्तों कि अगर पूछा जाए कि बुलेट ट्रेन सबसे पहले कौन से स्टेट में चलेगी, तो ये चलेगी किसमें? गुजरात में, ठीक है, गुजरात में ये चलेगी। कहाँ से कहाँ तक? ये सूरत से लेके बिलीमोरा जगह है वहाँ तक ये चलेगी, ठीक है। उसके बाद महाराष्ट्र से गुजरात, दिल्ली और ये सब चलेगी। चलिए next question, during post operative care of an infant with a cleft palate repair, क्या है? क्लेफ्ट पैलेट रिपेयर है, इसका मतलब कि बच्चे की पैलेटोप्लास्टी हुई है। The nurse should position the baby in which, कौन सी पोजीशन नर्स देगी? तो ठीक है, इसका सीधा सीधा आंसर आता है आपका ऑप्शन सी, प्रोन। किसके लिए? जिससे कि प्रॉपर ड्रेनेज हो सके, ठीक है, प्रॉपर ड्रेनेज हो सके। चलिए next question, what is the colour coding of the bag used in the hospitals to dispose of human anatomical wastes such as body parts? तो हम सबको पता है कि कॉटन, ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट्स या फिर इन्फेक्शन या बैंडेज जो होती हैं वो किसमें, येलो बैग में जाती हैं। रेड बैग में क्या क्या जाता है? रेड बैग में हम सबको पता है कि जैसे कि प्लास्टिक्स हो गई, injection, syringe, catheters, IV fluids, जो आईवी जो ट्यूब्स होती हैं वो सब इसमें जाती हैं, ठीक है। और ब्लू में जो ग्लास होते हैं, मेडिकेशनल जो ग्लास होती हैं वो डालते हैं, ठीक है। चलिए next question, the vaccine that forms blister and leaves permanent scar. Blister और परमानेंट स्कार कौन छोड़ता है? हम सबको पता है कि क्या, ऑप्शन बी, बीसीजी, है ना। बीसीजी किसके लिए लगती है? टीबी की प्रोटेक्शन के लिए लगती है, है ना। एट बर्थ ये लगती है। और कितना इसका अमाउंट होता है? तो 0.05 एम एल इसका अमाउंट होता है, ठीक है। और ये 0 टू 1 मंथ के अंडर में दी जाती है। चलिए next question, identify the device या instrument shown in the photograph. कि भैया ये दे रखा है डिवाइस, ये क्या है? तो साफ साफ इसका आंसर किया जाता है, इसका आंसर आपको जाता है ऑप्शन ए, डोयंस रिट्रैक्टर, ठीक है। इमेज देखो बच्चों, इमेज क्वेश्चन हम इसलिए ही ला रहे हैं जिससे कि आप कंफ्यूज ना हो सकें कि भाई क्या ऑप्शन दे रखा है और ये किस चीज़ की इमेज है। आप चैनल पे बने रहिएगा क्योंकि हम आगे NORCET के प्रीवियस ईयर तो पेपर लाएंगे ही लाएंगे, साथ में इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी लाएंगे सब्जेक्ट वाइज, जिससे कि आने वाले norcet 2022 के लिए आपकी इमेज बेस्ड क्वेश्चन की सारी की सारी प्रिपरेशन हो सके, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस चैनल को अपने दोस्तों में और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल, साथ में बेल आइकन भी दबाए रखिएगा। चलिए next question, the pelvic shape that has the poorest prognosis of from vaginal delivery. जब भी पुअरेस्ट प्रोग्नोसिस की बात की जाती है ना, तो सबसे पुअरेस्ट प्रोग्नोसिस किसकी होती है? एंड्रॉयड की होती है, ठीक है। इसको हम क्या मेल पेल्विस भी बोलते हैं, है ना। प्लेटिप्लॉइड भी होता है बट इसको हम प्रायोरिटी क्या देंगे? एंड्रॉयड देंगे। चलिए next question, which of the following coloured IV cannula is used for infant. Infant के लिए कौन सा? ग्रे, पिंक, येलो, ग्रीन। देखो इसका आता है ऑप्शन बी पिंक जो होता है वो इन्फेंट्स के लिए यूज़ किया जाता है। दोस्तों अगर आपको इमेज चाहिए भी, जैसे कि कैनुलास की इमेज हो गई है या अलग-अलग ईटी ट्यूब्स की इमेज हो गई है, तो आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल पर जा सकते हैं। इंस्टाग्राम चैनल पर डेली हम इमेज डालते हैं, साथ में आप मोटिवेट रहें उसके लिए हम डेली मोटिवेशनल वीडियोस भी वहाँ पे जो रील्स होती हैं वो भी डालते हैं, जिससे कि आप मोटिवेट रहें। तो इंस्टाग्राम चैनल को भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। चलिए next question, amputation that includes all levels of thigh amputation from the hip to the knee. क्या बोला गया है कि हिप से लेके आपका नी तक जो एम्पुटेट किया जाता है तो उसे क्या बोलते हैं? तो इसका ऑप्शन है आपका ऑप्शन ए ट्रांसफेमोरल एम्पुटेशन इसे बोलते हैं। चलिए next question, the therapeutic use of paracetamol. Paracetamol का थेरापेटिक यूज तो हम सबको ही पता है किस लिए, कि पेन रिलीफ के लिए होती है, नहीं ना नोजिया वॉमिटिंग के लिए यूज़ होती है, ना ही ये मोशन सिकनेस के लिए यूज़ होती है। ठीक है, चलिए next question, surgical complications that result from foreign material such as surgical sponge और gauze piece accidentally left inside patient's body is known as. ये अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है, इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा, अपने नोट्स में लिख लीजिएगा। मैं पहले की वीडियोस में बताता हूँ कि आप साथ में अपने, अपनी नोट्स साथ में रखिएगा, जिससे कि जो हम क्वेश्चन के साथ एक्स्ट्रा कुछ पॉइंट्स बताते हैं वो आप नोट कर लीजिए। ठीक है, अच्छा इसमें क्या बोला गया है इस क्वेश्चन में कि जो फॉरेन मटेरियल होते हैं सर्जरी के ड्यू-, अ, ड्यूरिंग की, अ, कोई स्पॉन्ज या गॉज पीस एक्सीडेंटली गलती से छूट जाए पेशेंट की बॉडी में, तो उसे क्या बोलते हैं उस कॉम्प्लिकेशन को? तो उसे बोलते हैं आपका क्या, ऑप्शन बी गॉसिपीबोमा। ठीक है, चलिए next question, which of the following position is advised to relieve cord compression during labour. देखो लेबर के टाइम पे कॉर्ड कंप्रेशन के लिए बोला जाए कि रिलीव करने के लिए, या फिर सुपाइन हाइपोटेंशन रिलीव करने के लिए बात की जाए तो कौन सी पोजीशन की बात आती है, क्या लेफ्ट लेटरल पोजीशन की बात आती है। चलिए next question, what is the cerebral tissue perfusion pressure if blood pressure is 90/60 and ICP is 18। देखो इसमें क्या पूछा गया है, इसमें सीपीपी पूछा गया है। ठीक है, सीपीपी का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? सीपीपी का फॉर्मूला ही होता है कि MAP, mean artery pressure minus ICP, ठीक है। तो हम पहले मैप को काउंट करते हैं। मैप का क्या फॉर्मूला होता है मैप को निकालने के लिए हम सबको पता है क्या, एक सेकेंड, मैप को निकालने के लिए फॉर्मूला होगा आपका systolic blood pressure plus two into diastolic blood pressure upon by divide by मतलब कितना है ना, डिवाइड बाय थ्री। तो इसको कैलकुलेट करेंगे दोस्तों कि कितना, कि सिस्टोलिक आपका 90 है, डायस्टोलिक आपका 60 है, तो इसका आंसर कितना आएगा, इसका आएगा आंसर आपका 70 M M of H G, ठीक है। अगर 70 M M of H G को हम सी पी में काउंट करें तो क्या आएगा C P P, 70 minus I C P कितना था 18, तो इसका आंसर कितना आएगा टोटल आपका 52 एम एम एच जी इसका आंसर आएगा, option B 52 M M of H G. चलिए next question, all of the following signs and symptoms are indicative of increased intracranial pressure in children except, except बोला है। देखो सब, सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहिए कि इंक्रीज्ड आईसीपी मतलब चिल्ड्रन में तो साइन एंड सिम्टम्स होते क्या हैं, ठीक है। नोजिया, वॉमिटिंग, एक्सट्रीम इरिटेबिलिटी, साथ में और क्या, हेडेक, प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग, ठीक है, इंक्रीज पल्स प्रेशर और ब्रेडिकार्डिया। ये कुछ मेजर सिम्टम्स होते हैं जो चिल्ड्रन में जब आईसीपी बढ़ता है तब होते हैं, ठीक है। इंक्रीज्ड पल्स प्रेशर होता है तो डिक्रीज नहीं होता, तो एक्सेप्ट में क्या ये आंसर आपका करेक्ट है, ठीक है, आपका ऑप्शन डी। चलिए next question, in solar system which of the following is the third planet from the sun. देखो अगर हम सन जैसे कि अगर ये सन हो गया, ठीक है, तो सबसे पहला जो प्लेनेट होता है वो होता है क्या, मरकरी। देन दूसरा प्लेनेट कौन सा आता है, वीनस। थर्ड प्लेनेट्स कौन सा होता है हमारा क्या, हमारी मदर अर्थ। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी अर्थ। अच्छा, उसके बाद फोर्थ की बात करें तो कौन सा आता है, मार्स आता है।
मार्स के बाद अगर हम बात करें, मार्स के बाद आएगा हमारा जुपिटर, ठीक है, जुपिटर के बाद आएगा सैटर्न, सैटर्न के बाद आएगा यूरेनस, एंड यूरेनस के बाद आएगा आपका नेपट्यून। तो ये लाइन वाइज जो है मैंने आपको बता दिए, तो आप इसको लिख सकते हैं जीके वाले। चलिए next question, what is the suction pressure applied while performing endotracheal tube suction in an adult. देखो ध्यान रखना दोस्तों, ईटी ट्यूब या फिर ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब दोनों के लिए अगर सक्शन प्रेशर पूछा जाए एडल्ट में तो कितना रहेगा आपका ऑप्शन डी 100 टू 120, ठीक है, दोनों में ही सेम रहेगा। अच्छा एक और चीज़ कि अगर इन्फेंट्स की बात की जाए तो इन्फेंट्स में कितना 80 टू 100 of M M of H G pressure रहता है इन्फेंट्स के लिए, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए next question, what is the national currency of the United Kingdom. कि यूनाइटेड किंगडम जो यूके है उसकी नेशनल करेंसी क्या है, तो है आपका इसका आंसर ऑप्शन सी पाउंड, ठीक है। येन कहाँ की है, येन ध्यान रखना दोस्तों जापान की है, ठीक है। यूरो और डॉलर जो होते हैं वो डिफरेंस कंट्री हैं, ठीक है, जैसे कि डॉलर कैनेडियन डॉलर्स भी होते हैं, साथ में अमेरिकी डॉलर्स भी होते हैं, वैसे ही यूरो भी अलग-अलग कंट्रीज में होते हैं, ठीक है। चलिए next question, which of the sorry which country supplied Rafale jets to India. Rafale की बात की जाए, आप सबने काफ़ी सुना होगा न्यूज़पेपर में, न्यूज़ में कि राफेल जेट आ रहे हैं, राफेल जेट आ रहे हैं, है ना। तो कौन सी कंट्री इसको प्रोवाइड कर रही है, तो ये आपकी है ऑप्शन सी फ्रांस। अच्छा, टोटल नंबर ऑफ राफेल कितने हैं, तो टोटल नंबर पूछे जाएँ तो 36 नंबर हैं, ठीक है। अराउंड 34-35 आ चुके हैं और बाकी पूरे कंप्लीट होने वाले ही हैं, ठीक है। तो टोटल ध्यान रखना कि 36 इसके टोटल राफेल जेट्स हैं जो इंडिया को प्रोवाइड करेगा फ्रांस। चलिए next question, used nasogastric tube has to be discarded in. देखो कि यूज जो एनजी ट्यूब हो गई वो कहाँ डिस्कार्ड होगी, हमने पहले ही एक जो बीएमडब्ल्यू के रिगार्डिंग एक क्वेश्चन आया था, हमने उसमें पहले बताया था कि एनजी ट्यूब हो गई, आईवी ट्यूब सेट जो हो गई, जो ये प्लास्टिक जो होती हैं चीज़ें वो किस में आपका रेड बैग में डिस्कार्ड होती हैं। चलिए next question, drug allergy is usually tested with an intradermal injection of small dose of a drug. Which of the following is the reason for using intradermal route for testing drug allergy?
कि इसमें पूछा गया कि आईडी जो होता है मतलब इंट्राडर्मली यही क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसका सीधा आंसर क्या है कि इसमें स्लो एब्जॉर्प्शन होती है ड्रग की। स्लो एब्जॉर्प्शन होगी तो इसका मतलब क्या होगा कि एब्जॉर्प्शन ब्लड स्ट्रीम में ड्रग जो है वो धीरे जाएगी, और अगर इनकेस पेशेंट को उससे एलर्जी हुई तो पेशेंट को कोई सीवियर एलर्जी नहीं होगी, ठीक है। इसलिए हम आईडी जो रूट होता है वो यूज़ करते हैं। चलिए next question, which of the following vaccine should not be frozen and should be discarded if frozen. तो इसका सीधा आंसर क्या आता है आपका, ऑप्शन सी डीपीटी। ना इसको जमाते हैं मतलब फ्रीजर में नहीं रखते, ना ही इसको यूज़ करते हैं अगर ये जम जाती है मतलब फ्रीज हो जाती है, है ना। इस-, इसको हम नॉर्मल फ्रिज में रख लेते हैं बट फ्रीजर में नहीं रखते, ठीक है। चलिए next question, which of the following antibiotic does not require test dose before administration, है ना। देखो पेनिसिलिन, सल्बैक्टम, ये सब का हम टेस्ट डोज देते हैं, बट ऑप्शन सी सिप्रोफ्लॉक्सेसिन ऐसी ड्रग होती है जिसका टेस्ट डोज की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए या इमेज बेस्ड क्वेश्चन है कि इसको इंस्ट्रूमेंट को आइडेंटिफाई करो भाई क्या है ये। ध्यान रखना जब भी ऐसी कोई सीजर आती है, ठीक है, जो आपको ऐसी लगे तो वो कौन सी होगी, वो होगी आपकी एपिजियोटमी सीजर। इसका जो एक कर्व है ना जो मैंने आपको दिखाया है, इससे ही ये चल जाती है पता, काफ़ी इजी है पता करना, ठीक है। चलिए next question, Murphy's sign is seen in which of the following disease condition. Murphy sign पूछा गया है, मर्फी साइन जब भी आए तो आंख बंद करके किस में आता है ये आपका कोलेसिस्टाइटिस, मतलब एक्यूट कोलेसिस्टाइटिस में ये मर्फी साइन सीन होता है। चलिए next question, patients scheduled for surgery are instructed to remove nail polish, what is the reason for removing nail polish before surgery. कि भाई सर्जरी से पहले क्यों नेल पॉलिश उतार रहे हो, हैं, क्यों बेचारे पेशेंट का फैशन खराब कर रहे हो। तो इसका आंसर देखो क्या है, option A to observe clubbing of fingers, या option B to detect cyanosis caused by low oxygen level, option C both A and B, या option D none of the above. देखो ऑप्शन ए तो नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि क्लबिंग ऑफ फिंगर्स जो नॉर्मल असेसमेंट करते हैं ड्यूरेशन पे दिख जाता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी होगा कि हमें साइनोसिस चेक करना होता है कि क्या होता है सर्जरी के ड्यूरेशन में पेशेंट एनेस्थेसिया में रहता है, उस वजह से वो ऑक्सीजन सपोर्ट में रहता है, है ना। तो अगर ऑक्सीजन की कमी से उसको साइनोसिस होता है तो वो डिटेक्ट तुरंत हो जाता है, है ना। चलिए next question, Which of the following gas is most pungent smelling? Most pungent smelling की बात आती है ना दोस्तों, तो कौन सा है गैस? आपकी ऑप्शन बी आइसोफ्लोरेन जो है उसकी काफ़ी पंजेंट स्मेलिंग होती है इन एज कंपेयर टू बाकी ड्रग्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बाकी क्वेश्चन पार्ट टू में आएंगे। ठीक है, NORCET 2020 के मेजोरिटी सारे के सारे क्वेश्चन जो पेपर में होते हैं वो हमने कवर करने की कोशिश की है दोस्तों, तो आप सारे पार्ट ज़रूर देखिएगा। ठीक है, डेली हम एक पार्ट चैनल पर लाएंगे। चलिए लास्ट क्वेश्चन की बात करें। A seven year old child is intermittently bed wetting, bed wet कर रहा है ना, कितना? At least two times a week, हफ्ते में दो बार। तो nurse anticipates which of the following drug to be prescribed by the physician, कि वो तो देखो इसमें कौन सी दवाई होती है, इसमें आता है ऑप्शन ए आपका डेस्मोप्रेसिन। ये कौन सी, ये आपका एक तरह का क्या होता है, वैसोप्रेसिन होती है एक तरह की, है ना। उससे क्या होता है, थर्स्ट डिक्रीज हो जाएगी, है ना, उससे यूरिनेशन डिक्रीज हो जाएगा, यूरिनेशन डिक्रीज हो जाएगा तो हाइड्रेट, हाइड्रेशन बॉडी में रहेगी, है ना, और बेड वेटिंग के लिए काफ़ी ये काम वाली दवाई होती है। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। बाकी पार्ट्स के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, जिससे कि आपको सारी लेटेस्ट वीडियो का पता चल जाए। साथ में लेटेस्ट वैकेंसीज भी हम लाते हैं, जितनी भी कोई, चाहे सी एच ओ हो, चाहे staff nurse हो, चाहे किसी के लिए भी, चाहे कॉन्ट्रैक्चुअल हो या फिर कोई परमानेंट हो, हम सारी लेटेस्ट वैकेंसीज आपको अप टू डेट करते रहेंगे। तो आप हमारे इस चैनल पर ज़रूर बने रहना। धन्यवाद।